टूंअब नुम्सकार दोस्तों आप सभी का स्वाइगत हैं फिर से हमारे सी वडू चैनल पर कि आज हम आपको जो पढहने जारहे हैं वो है शीरीज आरल सी सरकृट हमने प्रिबिएस वीडियो में Series RLC का case देखा था इस वीडियो में हमने ये देखना है Series RLC का case देखना है Series RLC के लिए हमने क्या किया कि एक resistor, inductor और और एक capacitor ये हमने Series में connect कर दिया और इसमें हमने जो input voltage दिया है वो है V कि VWC, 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 V के investors में अब हैति जो करेंट है तो ہं क्या करेंगे करेंट को रिफटेंच माने इस current के फेज में आ जागा वह जागा वी आर अभी करेंड इंड़क्टर में क्या है इंड़क्तर में पता है कि वॉल्टेज करता है current से 90 दुक्री तो यहां पर हमने बना दिया वी एल in 90 डिधरी करता हुआ है current से 90 डिगरी है कि इसके बार VC को draw करते हैं तो VC यानि voltage across capacitor इस current से 90 degree lag करेगा तो यह 90 degree आ गया VC तो यह हमारा आ गया phasor diagram अब इस phasor diagram से हम क्या करेंगे दो case बनाएंगे पहला जो case मिलेगा वो क्या होगा case 1 case 1 में जब VL is greater than VC होगा और case 2 इसमें क्या होगा जब VL less than VC और VC greater than VL होगा जब VL greater than VC होगा तो हम यहां से और question दिख रहा है XL greater than XC और यहां से XL less than XC sorry XL less than XC तो यह हमारे दो cases बन रहा है तो इन दोनों case को हम देखते हैं हम कोई एक case को लेके solve करेंगे तो हमारा जो impedance आएगा वो generalized form में होता है तो हम दोनों case में वो apply कर सकते हैं तो हम पहला case लेके चलते हैं जब XL greater than XC हो तो case 1 के case में क्या आपका फेजर बनेगा वो देखते हैं case 1 यानि XL greater than XC या VL greater than VC तो इस case में जो हमारा फेजर बनेगा उसको देखते हैं यहाँ पर हमने क्या माल लिया current को reference current same मनाएंगे फेजर यह आजाएगा VR यह है हमारा VL अब हमने क्या करना है कि VC को VL के direction में ले जाना है यह आजाएगा हमारा resultant VL minus VC और finally जो input voltage है वो क्या होगा और यह V आगया यह angle होगा हमारा theta यह है VR यह फेजर बनेगा इस particular case के लिए तो फ्राम इस फेजर डाग्राम V is equal to क्या लिए सकते है VR square plus VL minus VC का whole square with root यहां से और क्या लिए लिए सकते है VR के जगा I into R square plus I into XL minus I into XC का square I square common हो गया R square plus XL minus XC का whole square यहां जाएगा I root के बाहर तो यह हो जाएगा R square plus XL minus XC का square यहां जाएगा V upon I is equal to R square plus XL minus XC का whole square with root यह है क्या यह ohms law question है ठीक है तो यहां से हम क्या लिख सकते है इसको Z और Z को बोलेगे क्या impedance यह होगा impedance और इसकी unit हो जाएगी again ohm तो यहां जाएगा ohm तो V upon I is equal to Z यहांई V is equal to I into Z यह ohm slow equation हो गया अब Z is equal to क्या लिख सकते है under root R square plus XL minus XC का square यह हमारे पास आजाएगा impedance का equation अब हमने क्या करना है कि यह जो phasor है इसको triangle में change करना है तो हम क्या करेंगे इसका इसको voltage triangle और impedance triangle दोनों में change करेंगे कैसे change करेंगे वो देखते हैं हुआ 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 इसके भी और श्रेट करना है व्य हुआ जाएगा V या जाएगा अंगल तीटा यह होगा voltage triangle यह होगा voltage triangle पीक है अब कर दो करना शाइगे में हमने अगर करेंट को डिवाइड करना है तो हमने यह डिवाइड कर दिया तो क्या मिलने वाला है जो साइड्स यहां आपकर वोल्डेज के हैं वो हो जाएंगे रिजिस्टेंस रिएक्टेंस है इंपिदेंस तो यह आजाएगा और यह आजाएगा एक्सल माइनस एक्सी यह आजाएगा जेड इंपिदेंस यह आजाएगा थिट्टा यह फाई और यह वजाएगा क्यों इंपिदेंस ट्रेंगल अब दोनों ट्रेंगल से हम साइन फाई निकाल सकते हैं यह साइन थेटा कॉस्ट थेटा तैन थेटा सान थेटा क्या होजाएगा VL माइनस VC अपॉन W COS थेटा होजाएगा VR अपॉन W और तैन थेटा होजाएगा VR माइनस VC अपॉन W R इंपिदेंस ट्रेंगल से क्या होजाएगा XL-XC upon Z यह हो जागा R upon Z यह हो जाएगा हमारा XL-XC upon R तो यह हम यहां से angle निकाल सकते हैं यह case 1 का complete है part case 2 देखते हैं case 2 similar होगा इसके तो देख लेते हैं case 2 case 2 में इसी फिजर को उठाते हैं इसमें हमने क्या करना है XL को कम करना है XC को जादे करना है या XC को जादे करना है तो हमने क्या करना है कि इसमें VL को हम लाउन करेंगे VC के direction में तो जो case 2 है XL XL less than XC या XC greater than XL यहां पर VC greater than VL यह आजागा case हम नहीं क्या करना है कि यह होगा VR यह हमें पता था VC हमने VL को इस direction में लाया है VC के direction में तो यह हो जाएगा VC minus VL यह आजाएगा resultant voltage V यह आजाएगा तो यह जो फेजर बना है current आएगा इसके direction में यह current आजाएगा I यह जो फेजर बना हुआ है इस फेजर से हम equation जब find out करेंगे तो V is equal to क्या जाएगा VR plus VL minus VC whole square यहाँ ध्यान देना है कि VL minus VC नहीं होगा VC minus VL होगा क्योंकि case हमारा VC greater than VL तो यहाँ से जह हम इसको simplify करेंगे I square R square plus XC minus XL का square यह आजाएगा यहाँ से I आगया बहर तो R square plus XC minus XL का square यह गया V तो V upon I यह क्या देगा impedance यहाँ से हम क्या कर सकते हैं R square plus XC minus XL का square with root यह हमारा impedance equation आजाएगा अब यहीं से हम क्या कर सकते हैं voltage triangle में बदल सकते हैं तो हमने voltage triangle में बदल दिया और साथ में current triangle में बदल सकते हैं तो यह हो जाएगा R यह हो जाएगा XC minus XL यह आजाएगा V यह आगया theta तो यहाँ से sorry Z यहाँ से हम अगें sin, theta, cos, theta, tan, theta यह तीनों calculate कर सकते हैं निकाल सकते हैं यह थीटा निकाल सकते हैं तो यहाँ से sin, theta क्या हो जाएगा VC minus VL upon V यह XC minus XL upon V cos theta हो जाएगा R upon Z या VR upon V 10 theta हो जाएगा VC minus VL upon R VR या XC minus XL upon R तो यहाँ से हम अगें निकाल सकते हैं तो हमने दोनों case देखा दोनों case में जो हमारा impedance हाया है वो कुछ है यह है Z is equal to R square plus XL minus XC का whole square with root यहाँ पर क्या जाएगा Z is equal to R square plus XC minus XL का square with root तो यह हमारा पास दो impedance equation मिलेंगे अब दोनों similar है बस case का ही difference है यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं? XL minus XC कर रहे हैं XC minus XL कर रहे हैं बस यह change है और यह general equation है जिसका use हम करते है impedance find दरने के लिए अब यहाँ पर हम cos Y पर ध्यान देए cos theta पर ध्यान देते cos theta क्या है? cos theta है आपका power factor cos theta है आपका power factor और theta क्या है? यह theta है phase angle और यह है power factor phase angle का cosine ले लिया जाए तो power factor आजाएगा power factor क्या होता है? R by J, V, R upon V तो यह formula है जिसका use करके हम power factor निकालते हैं तो इसमें हम power factor को लेके तोड़ा conclude करते हैं एक चार्ड बनाते हैं हमने element ले लिया element पहला register दूसरा inductor तीसरा capacitor यहां आ रहा है phase angle और यह आएगा power factor चलिए देखते हैं और रेजिस्टर प्योर element के केस में हमने अच्छा यहां केवाल रेजिस्टर लिखा यानि प्योर का केस है इस case में हमने क्या पड़ा था इस case में जो phase angle मिला था वो 0 मिला था 0 degree जो voltage between sorry phase angle between voltage and current वो 0 degree था there is no phase difference between voltage and current तो power factor क्या हो जाएगा तो cos 0 cos 0 के value होती है 1 तो purely resistive के case में power factor हम ऐसा क्या होगा 1 होगा यहां आते हैं inductor pure inductor case है तो यहां phase angle आएगा 90 degree यहां पर जो power factor होगा cos 90 वो कितना होगा power factor आएगा cos 90 cos 90 के value क्या होगी 0 तो purely inductive के case में power factor होता है 0 purely capacitive के case में क्या हो जाएगा cos 90 again यह होगा 0 यानि pure resistor हो तो उस case में 1 होगा power factor pure inductor और pure capacitor हो तो power factor होगा गया 0 अब इनका combination देखते हैं combination में अगर RL का case आजाए series RL का case है तो series RL के case में जो phase angle है वो depend करेगा supply voltage और current पे या यह कह लीजिए register और इनके impedance पे voltage voltage and current in this case तो उस case में क्या होगा power factor उस case में जो भी power factor मिलेगा यानि इस particular case में जो भी power factor मिलेगा power factor जो भी आएगा और वो क्या होगा power factor near to 0 या यह कह लीजिए power factor कम होगा तो इस case में power factor आएगा यानि हमने theta ले लिया वो जो power factor होगा वो हमेशा lagging होगा power factor lagging आएगा अब आते हैं series RC की case में इस case में भी जो phase angle है वो same होगा यानि voltage और current पे depend करेगा तो यहाँ पर जो power factor होगा वो leading आएगा अब आते हैं combination तो combination के लिए हम देख लेते हैं यहां पर combination combination आएगा तो combination में क्या होगा तीन element ले लेते हैं तीन element R L C अब इसमें दो case बनेंगे जो पहला case आएगा इस case में दो case बनेंगे जो पहला case आएगा वो हमने देखा है XL greater than XC तो phase angle यहां पर भी phase angle depends on supply voltage and current इतना circuit यानि V and I और जो दूसरा case बन रहा था XC greater than XL तो इस case में भी जो phase angle होगा वो depends करेगा V and I इस पर depend करेगा तो जब इस पर depends कर रहा है यानि power factor भी इस पर depend कर रहा है तो इस case में power factor क्या होगा इस particular case में यानि जब XC greater than XC हो तो power factor इस case में भी क्या होगा लैगिंग लैगिंग हमें पता चलेगा कि XL greater than XE से है तो इसलिए lagging होगा यानि यह केस होगा inductive का इंड़क्टिव का और यह जो केस आएगा यह होगा capacitive का और capacitive सरक्ट है तो इस केस में power factor होगा leading पाउर फेक्टर होगा leading तो यहां पर हमने जो है analysis किया single phase circuit single phase AC circuit में series का case लिया था और यहां पर हमको ध्यान देना होगा कि यह जो generalized formula दिखला है जो हमने find किया है इसका इसका यूज करके हम जहां निमेर कल लगाएंगे और कि नेक्स वीडियो में हम आप से क्या डिसकस करने वाले नेक्स वीडियो में आप से डिसकस करेंगे इसपर कुछ निमेरिकल और कैसे power निकालते हैं पावर के सर्टेन फार्मूला है टाइप कितने होते हैं पावर के वह सब्सक्राइब नेक्स्ट वीडियो में आपसे डिस्कस करेंगे थैंक यू